दोस्तों डिस्कस करेंगे एक बेहतर सा प्लान के बारे में। यहाँ पे इसका साइज़ की दोस्तों बात कर लेते हैं पहले। इसका साइज़ आप देख सकते हैं क्योंकि प्लान का साइज़ सबसे पहले जानना ज़रूरी है। 25 फीट बाई आपको यहाँ पे मिलेगा 35 फीट का प्लान है, यानी कि 25 फीट बाई 35 फीट का प्लान है। पूरा डिटेल हम शेयर करेंगे इसका जो इस प्लान का। ओके, तो यहाँ पे सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे एंट्री, जैसे कि यहाँ यहाँ पे है एंड प्लिंथ हाइट के हिसाब से हम यहाँ पे स्टेप्स प्रोवाइड करेंगे, क्योंकि प्लिंथ हाइट जो यहाँ पे हमने प्रोवाइड किया है एक्चुअली दो फीट का है, तो छः छः इंच राइजर के हिसाब से यहाँ पे स्टेप्स रहेगा और टेन इंच का आपको ट्रेड। और यहाँ पे इनर और आउटर यानी कि अंदर और बाहर की जो दीवारें हैं पाँच इंच मोटाई की है, तो एक सर्टन हाइट देख सकते हैं हमने यहाँ पे वॉल्स लिया। प्लिंथ हाइट अगर हम दोस्तों बात करें तो आप प्लिंथ हाइट दो से ढाई फीट रख सकते हैं। जनरली तो रखना ही चाहिए, हर एक वीडियोस में हमने आपको बता सजेस्ट करते हैं कि आप मिनिमम जो साइज़ है प्लिंथ का दो से ढाई फीट रखें या फिर लेवल के हिसाब से, क्योंकि प्लिंथ हाइट जो होता है तो आप प्रॉपर रखने से आपकी दीवार में मतलब सीलन नहीं होता है। ओके, एंड एंट्री यहाँ से करेंगे, देख सकते हैं मेन दरवाज़ा मिलेगा। जैसे कि ये वाला दरवाज़ा आप साढ़े तीन फीट बाई सात फीट या फिर चार फीट बाई सात फीट या फिर पाँच फीट बाई सात फीट अपने हिसाब से रख सकते हैं। एंड यहाँ पे सेवन फीट के ऊपर थ्री फीट का वाल, इसके थ्रू दोस्तों एंट्री करेंगे तो ये वाला आपको मिल जाएगा लिविंग एरिया। ओके, ये वेटिंग एरिया या लिविंग एरिया रहेगा, यहाँ पे देख सकते हैं। और यहीं से दोस्तों एक डोर मिलेगा जो आपको साढ़े तीन फीट बाई सात फीट का, जो आप अंदर में एंट्री कर पाएंगे। तो यहाँ पे साढ़े तीन फीट बाई सात फीट का ओपनिंग प्रोवाइड करेंगे डोर का। एंड यहाँ पे आएंगे तो आपको डाइनिंग एरिया में आते हैं, देख सकते हैं इस प्रकार से दोस्तों ये वाला डाइनिंग एरिया मिलेगा। एंड यहाँ पे एक बेडरूम मिल रहा है, तो इसका जो डोर रहेगा एक्चुअली आपको मिलेगा three feet by seven feet का दरवाज़ा मिलेगा। एंड इसका ओपनिंग देख सकते हैं आप। तो इस बेडरूम में दोस्तों, इस बेडरूम के साथ हमने एक अटैच बाथरूम प्रोवाइड किया इस साइड में, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे भी इसका डोर हम प्रोवाइड करेंगे और ओपनिंग देंगे यहाँ पे, यानी कि दो फीट छः इंच चौड़ाई है, सात फीट हाइट है। तो एक जो रूम है इसके साथ आपको ये वाला आपको बाथरूम मिलेगा। और यहाँ पे दोस्तों हमने जैसे कि कॉमन बाथरूम दिया है, तो कॉमन बाथरूम का दरवाज़ा हॉल की तरफ से ना होगा दोस्तों, हमने स्टीयर यानी कि जीने के नीचे से डाला है ताकि आपका जो बाथरूम का दरवाज़ा है डायरेक्टली हॉल की तरफ ना खुले। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला आपको कॉमन बाथरूम और जीना यहाँ है, सीढ़ी जिसे फिक्सिंग हम बाद में करेंगे, उससे पहले यहाँ पे देख सकते हैं ये किचन है आपका, जहाँ पे आप खाना बना सकते हैं। तो किचन का जो दरवाज़ा रहेगा दोस्तों यहाँ पे आपको दो फीट छः इंच चौड़ाई, सात फीट हाइट। तो इस दरवाज़ा से किचन में आप एंट्री करेंगे। किचन का जो स्लैब है ये दो फीट सात से आठ इंच इसका ऊंचाई रख सकते हैं, हाइट रख सकते हैं। उसके बाद एक बेडरूम यहाँ पे मिलेगा, तीन bedrooms का प्लान है। और यहाँ पे जैसे कि इस बेडरूम के लिए हम दरवाज़ा डालेंगे तो तीन फीट चौड़ाई ले लेंगे और सात फीट हाइट, चाहे तो दोस्तों आप साढ़े तीन फीट चौड़ाई ले सकते हैं। तो बेडरूम का जो दरवाज़ा होता है तीन फीट कम से कम होना चाहिए, ओके, चौड़ाई। उसके बाद यहाँ पे एक बेडरूम है, तो इसका भी हम जो डोर प्रोवाइड करेंगे तो तीन फीट बाई सात फीट का। एक मिनट, यहाँ पे हम थोड़ा सा लार्ज थोड़ा सा यहाँ पे जैसे कि साइज़ को लेके अगर हम बात करें तो तीन फीट यहाँ पे लेंगे चौड़ाई, ओके, तीन फीट चौड़ाई और एग्जैक्ट मेजरमेंट के हिसाब से दोस्तों हम डोर का ओपनिंग प्रोवाइड कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं ये वाला बेडरूम मिल जाएगा। तो दोस्तों हमने डोर्स प्रोवाइड कर दिए है। चलिए बात कर लेते हैं कि विंडो के बारे में कि विंडो हम कहाँ कहाँ पे प्रोवाइड करें, खिड़की कहाँ पे, साइज़ किस प्रकार से डालें विंडो का। तो यहाँ पे दोस्तों आपको मिल जाएगा जैसे कि आपका लिविंग एरिया, गेस्ट एरिया जो है एक विंडो यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे एक बेडरूम आ रहा है, तो इसका साइज़ जो बात करें दोस्तों ये वाला आपको चार फीट बाय चार फीट का रख सकते हैं या फिर साढ़े तीन फीट बाय चार फीट का। उसके बाद इस साइड आएंगे तो यहाँ पे जैसे कि बेडरूम है तो उसके लिए एक विंडो हम यहाँ पे ओपनिंग प्रोवाइड करेंगे, तो ये वाला आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों सील लेवल जो आपको प्लिंथ टॉप से तीन फीट है, उसके बाद सील लेवल से टॉप चार फीट है। यहाँ पे बाथरूम है तो इसका ओपनिंग वन एक फीट बाय हम डेढ़ फीट या फिर डेढ़ फीट बाय डेढ़ फीट। किचन यहाँ पे है तो किचन का भी विंडो हम लेंगे, किचन का विंडो और विंडो से थोड़ा सा छोटा होगा। उसके बाद यहाँ पे जैसे कि बेडरूम है तो उसका विंडो हम यहाँ पे इस प्रकार से लेंगे एंड बैक साइड आएंगे तो इस साइड में दोस्तों आप विंडो डाल सकते हैं अगर आपका एरिया पीछे में खाली है तो, या फिर नहीं तो हम विंडो डाल हमें प्रोवाइड कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप अगर आपके पास जगह नहीं है तो डाल नहीं सकते हैं, ओके। तो यहाँ पे आपको एक विंडो आ जाएगा चार फीट बाय चार फीट का। उसके बाद दोस्तों इस साइड आएंगे राइट साइड, तो यहाँ पे जैसे कि एक बेडरूम है तो आपको मिल जाएगा एक विंडो, चार फीट बाय चार फीट का विंडो हम डाल सकते हैं इसका ओपनिंग। उसके बाद यहाँ पे जैसे कि बाथरूम है तो यहाँ पे एक आपको मिल जाएगा वेंटिलेशन इस बाथरूम का। उसके बाद जैसे कि यहाँ पे दोस्तों वेटिंग एरिया, गेस्ट एरिया जो है यहाँ पे भी एक विंडो हम प्रोवाइड करेंगे। तो दोस्तों आप फाइनली देख सकते हैं डोर विंडोज़ का ओपनिंग्स हमने प्रोवाइड कर दिए हैं, जैसे कि स्क्रीन पे देख सकते हैं। दोस्तों इस टीयर का फिक्सिंग यानी कि जीना का फिक्सिंग हम कर लेते हैं। तो फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं इस प्लान में जो 25 फीट और 35 फीट का प्लान है तो यहाँ पे जैसे कि फर्नीचर सेटअप भी किया हमने और जीना देख सकते हैं यहाँ पे तीन फीट आपको चौड़ाई, उसके बाद राइज़र सात इंच रख सकते हैं, ओके, एंड दस इंच का ट्रेड यहाँ पे मिल जाएगा, जहाँ पे पैर रखते हैं ट्रेड उसको बोला जाता है, ओके। तो यहाँ फर्नीचर भी सेटअप कर दिया हमने। चलिए दोस्तों इसका हम जो मेजरमेंट्स है, इसका डायमेंशंस किस प्रकार से मिलेगा, तो ये डायमेंशन दोस्तों इससे आप आराम से इस प्लान के हिसाब से कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। देख सकते हैं साइजेस यहाँ पे 25 फीट बाय 35 फीट, तो रूम का साइज 11 फीट 6 इंच बाय आपको मिल जाएगा 12 फीट का रूम है। उसके बाद ये वाला रूम आपको मिल जाएगा, यहाँ पे एग्जैक्ट डायमेंशन की बात करेंगे तो इस रूम का साइज आपको मिल रहा है बारह फीट तीन इंच बाई दोस्तों ये वाला बारह फीट का ही मिलेगा, ओके। एंड किचन का साइज देख सकते हैं आप, मिलेगा सात फीट बाई आपको छः फीट का मिलेगा। उसके बाद अटैच बाथरूम जो मिलेगा आपको सात फीट बाई यहाँ पे सात फीट बाई आपको मिलेगा चार फीट का मिलेगा। उसके बाद ये वाला रूम की बात करेंगे तो इसका साइज देख सकते हैं ग्यारह फीट छः इंच बाई आपको मिल रहा है ग्यारह दस फीट ग्यारह इंच का। उसके बाद ये वाला रूम की बात करेंगे तो बारह फीट तीन इंच बाई ग्यारह फीट दस फीट ग्यारह इंच का। उसके बाद यहाँ पे कॉमन बाथरूम जो रहेगा सात फीट बाई आपको मिल जाएगा चार फीट का। डाइनिंग एरिया की बात करेंगे तो डाइनिंग एरिया देख सकते हैं नौ फीट चार इंच बाई आपको मिल रहा है दस फीट पाँच इंच का।
ओके, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे स्टेयर की बात करेंगे, तीन फीट वाइड स्टेप्स रहेगा, देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करें कॉलम्स के बारे में, कॉलम्स कहाँ कहाँ पे प्लेस करें, साइज किस प्रकार से डालें, तो यहाँ पे जैसे कि इस कोने में एक कॉलम डाल सकते हैं। कॉलम यहाँ पे जो हम प्लेस कर रहे हैं तो डिज़ाइन के हिसाब से प्लान का आप कॉलम का साइज़ की बात करेंगे तो दस इंच बाय दस इंच मिनिमम रख सकते हैं कॉलम का साइज़, या फिर दोस्तों एक फीट बाय एक फीट का भी रख सकते हैं। यहाँ पे स्पैन कम है तो यहाँ पे कॉलम दस इंच बाय दस इंच का सफिशेंट है। एंड साइज़ की दोस्तों बात करेंगे, ये स्टील कौन सा साइज़ का यूज़ करें तो मिनिमम बारह एम डाया स्टील यूज़ कर सकते हैं या फिर बजट के हिसाब से आप जा सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं टोटल कॉलम्स हमने प्रोवाइड कर दिया है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों प्लान काफ़ी ही अच्छा लगा होगा आपको। Thank you for watching this video.